बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम class 6. How are you? I hope you all will be fine. So students, take out your science books. Open page number 122. Chapter number 10, Properties of Light. And today our topic of discussion is telescopes. Telescopes दूरबीन को कहते हैं, ठीक है। ये मैं रीडिंग स्टार्ट करने लगी हूँ, आप लोग ज़रा देख लें। वो चीज़ें जो मैंने अंडरलाइन की हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस मेंशन किए हैं, एमसीक्यूज मेंशन किए हैं, ये आपने लर्न कर लेने हैं और जैसे जैसे मैंने हाईलाइट किया ऐसे ही आपने कर लेना है, मेंशन कर देना है। Smaller telescopes usually use lenses to make far away objects look bigger. These telescopes are called refracting telescopes. आम दूरबीन जो आप लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं, स्मॉलर इन साइज़ होती है, क्या करती है कि दूर की चीज़ को आपको बड़ा करके, यानी वो इमेज को बड़ा कर देती है और आपको वो करीब दिखाई देता है। ऐसी टेलीस्कोप्स को हम रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप्स कहते हैं जो स्मॉलर इन साइज़ हों। All the world's really largest telescope use mirror to make distant object look nearer और बिगर। और जो बड़ी टेलीस्कोप्स जो साइंटिफिक पर्पसेस के लिए यूज़ किए जाएँ वो क्या होती हैं, उनमें मिरर्स यूज़ किए जाते हैं instead of lens, mirrors are used, और वो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को क्या कर देते हैं, नियर करके दिखाते हैं और बिगर इन साइज कर देते हैं। This is because it is easier to make very large mirror than it is to make really large lenses. ये क्यों होता है? क्योंकि लार्ज मिरर्स जो होते हैं, this is because it is easier to make very large mirrors to than it is to make really large lenses. Big telescopes में, बिगर टेलीस्कोप्स में इसलिए मिरर यूज़ किए जाते हैं क्योंकि लार्ज साइज़ में अगर हमने मिरर यूज़ करना हो तो वो ज़्यादा कंफर्टेबल है, कन्वीनियंट है as compare to large lenses use करने के। These the telescope which use mirror are called reflecting telescope. आपको दोनों में डिफरेंस पता चल गया। दो किस्म के telescope, two types of telescopes मैंने आपको बताई हैं, रिफ्रैक्टिंग, रिफ्लेक्टिंग। जो रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप्स हैं वो क्या होती हैं जी, जिनमें हम लेंस यूज़ करते हैं इमेज को बिगर करने के लिए, और वो जो हाई लेवल पे यूज़ की जाती हैं उनको हम कहते हैं रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप और उनमें मिरर यूज़ होते हैं। Second paragraph, as we have seen when light hits a mirror it does not bend, instead it bounces off just like a ball bouncing off a wall. वो कहते हैं जैसे ही लाइट मिरर से टकराती है तो ये नहीं कि जस्ट वो हिट ही करती है, बल्कि क्या होता है, जैसे अगर आप बॉल को किसी वॉल की तरफ फेंकते हैं ना, हिट करते हैं, स्ट्राइक करते हैं, जिस तरह से वो वापस आती है ना आपके पास हिट होने के बाद, ऐसे ही लाइट का फिनोमिना है। In a reflecting telescope, a large concave mirror bounces all the light coming through the telescope barrel into a smaller plane mirror. ठीक है, रिफ्लेक्टिंग स्कोप में क्या होता है कि जो बड़े कंकेव मिरर होते हैं, लाइट जो उनकी तरफ आ रही होती है टेलीस्कोप के थ्रू, उसे वो क्या कर देते हैं, स्मॉल स्मॉलर जो प्लेन मिरर होते हैं उनकी तरफ रिफ्लेक्ट कर देते हैं। फिर क्या होगा जी, from there the light is reflected through the eyepiece lens which bends the light into the eye. उस प्लेन मिरर के थ्रू लाइट जो है वो हमारे आई पीस वाले लेंस में जाएगी और वहाँ लेंस से जो आई पीस लेंस है, लाइट आपकी आई की तरफ बेंड करेगी और आप उसको इजीली देख लेंगे। A reflecting telescope can collect light from faint objects far away in space. अब वो कह रहे हैं कि रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप जो है वो किस पर्पस के लिए यूज़ की जा रही है? अगर आपने खला में कोई साइंटिफिक पर्पस के लिए यूज़ की जाती है, जैसा कि स्पेस में आपको पता है एयरक्राफ्ट्स वगैरह स्पेस में जब जाते हैं तो वहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स जो फेंट होते हैं, फेंट से मीनिंग ये है कि मध्यम हो, मतलब इतने क्लियर ना हो, और उनको आप क्लियरिफाई करके देखने चाह रहे हैं, क्लियर करके, तो फिर हम जो है ना रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप यूज़ करते हैं। ये फिनोमिना जो मैंने आपको ऊपर बताया है ये उसी की फिगर जो है मेंशन की जा रही है। ठीक है, light from a star, then वो प्लेन मिरर से आके हिट कर रही है, ठीक है, उसके बाद कनकेव मिरर से कर रही है, देन ऑब्जेक्टिव लेंस में उसकी मूवमेंट होगी और फाइनली आप उसको अपनी आई के थ्रू देख लेंगे। The world's largest telescope is on the island of La Palma in the Canary Island. ये बताया जा रहा है कि किस जगह पे है, नेम बता दिया जजीरे का। It has a concave mirror 10.4 metres in diameter. वो कह रहे हैं ये जो सबसे बड़ी टेलीस्कोप है, दूरबीन है, और इसका जो डायमीटर है ना वो 10.4 मीटर्स है। Even larger reflecting telescopes are being constructed, इससे भी बड़ी टेलीस्कोप्स बनाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। Probably the world's most famous telescope today is the Hubble Space Telescope. ये नेम बता दिया उन्होंने टेलीस्कोप का, which was launched in April 1990. 1990 अप्रैल में क्या हुई थी, लॉन्च्ड हुई थी। Hubble is a reflecting telescope powered by two large solar panels and it orbits nearly 600 kilometer above the earth. वो कह रहे हैं कि रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप जो है ये टू लार्ज सोलर पैनल्स के मदद से या हेल्प से जो है ये मूव करती है ऑर्बिट, और किस तरह से ऑर्बिट करती है अर्थ के nearly 600 kilometre above the earth orbit करेगी।
Its main mirror is 2.4 meter in diameter. This is not large compared to the reflecting telescopes on Earth, but because Hubble is above the Earth's atmosphere, it is able to see faraway objects more clearly than any telescope in history. करेंगे ये जो है ये आपको ऊपर बताया ना कितने किलोमीटर ज़मीन से ऊपर है, डिस्टेंस बता दिया गया है, क्योंकि ज़मीन से ऊपर है और खलाई चीज़ों को देखने के लिए इस्तेमाल की जाती है, तो इसलिए वो कह रहे हैं कि अभी तक हिस्ट्री में जो सबसे ज़्यादा मतलब मोस्टली यूज़ और ये लार्जेस्ट जो है वो हबल टेलीस्कोप है। Next and last topic of our discussion is diffuse reflections. ठीक है, इसको आपने ये अंडरलाइन कर लेना शॉर्ट क्वेश्चन को। अच्छा, प्लेन या रेगुलर प्लेन मिरर के थ्रू जो रिफ्लेक्शन हुई थी ना, उसको हमने कहा था कि वो रेगुलर रिफ्लेक्शन है। रेगुलर रिफ्लेक्शन यानी कि स्मूथ सरफेस है, स्मूथ सरफेस या शाइनी सरफेस से जो रिफ्लेक्शन होती है ना लाइट की, उसको हम रेगुलर कहते हैं। अगर कोई सरफेस जहाँ से रिफ्लेक्शन हो रही है वो हार्ड हो, अनइवन हो, स्मूथ ना हो, उसके थ्रू जो रिफ्लेक्शन होगी ना उसको हम कहेंगे डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। पॉइंट क्लियर हुआ मेरा? Rough surfaces look dull because they scatter light in all directions. This type of reflection is known as diffuse reflection. Compared to a mirror, the surface of a piece of a paper or card is rough. अगर आप मिरर और कार्डबोर्ड जो है उसको अगर आप कंपैरिजन कर रहे हैं उन दोनों का, तो जो हमारा कार्डबोर्ड या कार्ड है वो रफ होता है। Each bit of a surface is at a different angle to the next. अच्छा, नीचे इन्होंने ये दिखाया है, ये शीट ऑफ अ पेपर है, जिस तरह से ये आपको दिखा रहे हैं ना कि कटिंग इसकी हुई हुई है, तो इवन तो नहीं हुई ना, ये अनइवन है, स्मूथ सरफेस तो नहीं है। तो इनसे जो डिफरेंट एंगल्स ऑब्वियसली, अ, अगर एक पॉइंट आपका अबव है, एक नीचे की तरफ है, बॉटम पॉइंट है, डिफर करेगी ना लाइट जब आके टकराएगी, एंगल्स भी डिफर करेंगे। तो इस तरह की जो रिफ्लेक्शन होगी ना उसको हम डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन कह रहे हैं। Diffuse meaning mix, angles different किस्म के एंगल्स जो हैं वो मिक्स होंगे और हमारी रिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगी। Each incoming ray of light still obeys the law of reflection described above. आपको क्या करें कि जो डिफ्यूज रिफ्लेक्शन है, रिफ्लेक्शन में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन वही फॉलो होगा कि angle of incidence is always equal to angle of reflection. जिस एंगल से आकर हमारी जो लाइट रे है वो टकराती है, स्ट्राइक करती है, उसी एंगल से ही वो वापस जाएगी। ये बात तो क्लियर है। लेकिन क्या है, क्योंकि ये अनइवन है ना, तो इसमें पैटर्न तो वही फॉलो होगा, लेकिन क्योंकि अनइवन है, कुछ पॉइंट अबव हैं, कुछ बॉटम है, तो वो डिफ्यूज टाइप रिफ्लेक्शन आपको दे देंगे।
In that the angle of incidence and the angle of reflection are equal, but the light ray hit pieces of the surface of the paper or card which are themselves at various angle. The result is that the light is reflected from the paper or card not in a single beam. वही वाली बात आ गई ना, जैसे मैंने आपको बताई है कि वो डिफरेंट डायरेक्शंस में करेगी, एक डायरेक्शन में नहीं कर रही, इसलिए हम उसको रेगुलर नहीं कह रहे बल्कि डिफ्यूज़ कह रहे हैं। It is scattered, scattered means कि बिखरी हुई है। Wherever your eye looks, it can see some of this scattered reflected light. Last paragraph, this is how we see objects which are not sources of light. Rays of light which are scattered from the surface of these non-luminous objects enter our eye. Non-luminous objects क्या होते हैं? जिन जो अपनी लाइट को खुद प्रोड्यूस ना कर सकें, तो वो अपनी लाइट तो नहीं खुद प्रोड्यूस कर रहे, लेकिन डिफ्यूज रिफ्लेक्शन के थ्रू वो हमें लाइट को रिफ्लेक्ट करके शो कर रहे हैं, लाइट की रिफ्लेक्शन को। आज आपके लास्ट दो क्वेश्चंस हैं जो आपने रिटन वर्क भी करना और लर्निंग भी करनी है। क्वेश्चन नंबर 15 एंड 16, इसकी इमेज मैं आपको प्रोवाइड कर देती हूँ और वो सब उसी से रेलेवेंट है जितना मैंने आपको इस चैप्टर में सब क्लियर करवाया। I hope you all got it, all is clear. So students, at the end of the lecture I would like to say native slogan, आगे बढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। अल्लाह हाफिज़, take care a lot, thanks for listening me.